दोस्तों आज हमारे पास एक ऐसा induction आया हुआ जिसकी कि display में प्रॉब्लम है, मींस जो कि हमारा induction का fan है वो चल जाता है और display में कोई भी लाइट नहीं आती, Display On नहीं होता है। इस तरह की ये प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों। हमारा जो पंखा है 18 वोल्ट का, दोस्तों मैं आपको दिखा दूं तो वो जैसे ही हम प्लग को इन करते हैं वो तो हमारा वो पंखा चलने लग जाता है और जो हमारी display है वो नहीं चलती है। एक बार मैं लगा करके आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये fan हमारा रन हो रहा है, परंतु क्या है कि हमारी जो display है वो नहीं चल रही है। मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ दिखा दूँगा, जैसे ही हम इसको प्लग इन करते हैं तो हमारा ये fan fan चलता है और हमारी जो display है वो On नहीं होती। दोस्तों ये प्रॉब्लम अक्सर तब आती है जब हमारी जो आईसी के पिन नंबर 6 से हमारे को दो वोल्ट का इनपुट सिग्नल नहीं मिलता है। किसके लिए दोस्तों ये सिग्नल जाता है दोस्तों, जो हमारा हीटिंग सेंसर होता है, जो ये हीटिंग कॉइल के ऊपर लगा हुआ है, induction कॉइल के ऊपर लगा है, तो वहाँ पर जाता है। ये हमारी display बिल्कुल भी On नहीं हो रही है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पर सबसे पहले दिखा देता हूँ, इसके fan के कनेक्शन को निकाल लेते हैं हम पहले और इसे साइड में रख लेते हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर आपको मैं पूरी की पूरी जानकारी दूंगा दोस्तों। वीडियो को पूरा देखना दोस्तों और वीडियो को लाइक करना, यदि पसंद आए वीडियो तो शेयर भी करना दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब भी करना, क्योंकि induction से रिलेटेड जो भी कोई काम सीख रहा है उनके लिए मेरे चैनल पर बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो आते हैं और मैं कमेंट में भी सभी जवाब सवालों का जवाब भी दे देता हूं, ठीक है दोस्तों। ये प्रोसेसिंग यहाँ पर आईसी है, जो हमारी प्रोग्रामिंग आईसी है, तो यहाँ पर ही हमने चेक करनी है कि हमें जो दो वोल्ट है वो हमें मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। कहाँ नहीं मिल रहा है दोस्तों दो वोल्ट? हमारे को जो दो वोल्ट है वो हमारे को पिन नंबर छः पे मिल रहा मिलना चाहिए, एक दो तीन चार पाँच छः। तो दोस्तों ये देखिए यहाँ पर छः नंबर पिन और यहाँ पर हमारा एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है, ठीक है। जहाँ रेजिस्टेंस है तो मैं आपको इधर से भी दिखा देता हूँ, जो हमारा ये जैक लगा हुआ है ना, जो कि हीटिंग सेंसर के लिए लगा होता है यहाँ पर ये वाला, तो इसको हमारी दो वोल्ट जाती है दोस्तों, दो से चार वोल्ट के करीब इसमें जाती है, किसी induction में चार जाती है, किसी में पाँच, किसी में दो वोल्ट। तो ये छः नंबर पिन से ही प्लस मॉड्यूलेशन के थ्रू ये वोल्टेज यहाँ पर आती है। तो दोस्तों इससे क्या होता है कि इसके साथ ही हमारा एक रेजिस्टेंस लगा होता है, यहाँ आईसी के साथ ही कनेक्ट है, तो इसी के पॉजिटिव से दोस्तों क्या है कि हमारा एक रेजिस्टेंस लगा होता है जो कि हमारे को पल्स देता रहता है, ठीक है, आईसी के लिए पल्स देता है, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पूरा सर्किट दिखा देता हूँ थोड़ा जूम करके। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारा जो प्रिंट है वो निकला हुआ है। दोस्तों ये किसी मैकेनिक की मिस्टेक थी, कहीं रिपेयरिंग के लिए गया हुआ था, तो इसमें ये दिक्कत आ गई थी कि जैसे ही उन्होंने इसका जैक लगाया तो इसका जो प्रिंट है वो प्रिंट निकल गया। प्रिंट निकलने के बाद दोस्तों ये प्रॉब्लम आनी शुरू हो गई, Display On नहीं हो रही थी और ना ही इसमें बीप की आवाज़ आ रही थी induction ऑन होने की। तो दोस्तों देखिए यहाँ से ये सर्किट गया हमारा पिन नंबर छः पे, जो कि आईसी के पिन नंबर छः पे से हमारे को टू वोल्ट पल्स हमें यहाँ देता है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो हमारा रेजिस्टेंस है मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ, ये छः नंबर पिन है हमारी, ठीक है।
तो छः नंबर पिन से हमारी टू बोल्ट आ रही है और कहाँ जा रही है आप थोड़ी समझने की कोशिश कीजिए। और हमारा जो यहाँ पर अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, ये दो बोल्ट यहाँ आया और यहाँ से आपको मैं एक ट्रैक और दिखाता हूँ। तो इसके नीचे नीचे ये ट्रैक आकर के यहाँ मिल गया। ठीक है दोस्तों, ये यहाँ से यहाँ आया इसके पॉजिटिव पिन पर और फिर इससे आगे हमारा यहाँ पर ये मिल गया। एक है हमारे पास जंपर लगा हुआ और एक है हमारे पास टू के का क्या रेजिस्टेंस लगा हुआ यहाँ पर। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा एक टू के का रेजिस्टेंस लगा हुआ है, इसके थ्रू यहाँ पर ये पल्स चले जाती है, ड्रेन हो जाती है। ठीक है दोस्तों, तो हमें करना क्या है दोस्तों कि जब हमारा प्रिंट निकला हुआ है तो हम इसको जंपरिंग करेंगे। जंपरिंग कैसे करनी है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। और ये प्रॉब्लम पूरी की पूरी जंपरिंग से सॉल्व होती है या नहीं होती या फिर कोई और दिक्कत है तो इस तरह के आप टुकड़े बना लें जंपर के, कोई भी वायर ले लें और छः नंबर पिन पर इस तरह से इसे सोल्ड कर दें। ठीक है, इस तरह सोल्ड करने के बाद आपको क्या करना है, जो पिन ऊपर निकला है जहाँ पर प्रिंट फटा हुआ है, क्योंकि वहाँ तो हम सोल्डरिंग नहीं कर सकते, तो इसलिए हमने वहाँ पर इसे जंपर कर दिया है। अब क्या है दोस्तों कि इससे आगे भी ये हमारा जो एक ओम का जो दो ओम का जो हमारा रेजिस्टेंस लगा हुआ है उसको भी आगे यहाँ से पल्स जानी चाहिए दो वोल्ट की। तो इसके लिए भी हम एक जंपर अलग से लगा लेंगे, ये रेड कलर का लगा लेते हैं। आप कोई भी वायर ले करके, पतला सा वायर लेकर के इसके जंपर को यहाँ लगा सकते हैं। तो मैं इसे यहाँ लगा देता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो ये वाला रेजिस्टेंस है यहाँ पर लगा हुआ, आपको दिख रहा होगा। ठीक है, तो ये ये वाला रेजिस्टेंस, ठीक है दोस्तों, तो इस रेजिस्टेंस पर आपने इसको लगा देना है। तो मैं इसे यहाँ पर कनेक्ट कर देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पर स्केच का थोड़ा निशान भी लगाया हुआ मार्कर का, तो मैं इसे यहाँ कनेक्ट कर देता हूँ। इसके बाद हम इसको सप्लाई देंगे और देखते हैं दोस्तों कि ये ऑन होता है या नहीं होता है, क्योंकि यहाँ से हमारा जो सर्किट है वो पूरा हो रहा है, क्योंकि सर्किट ब्रेक हो गया था इसका। सर्किट ब्रेक होने के कारण ही ये दिक्कत आ रही थी। तो हम क्या करेंगे, हमेशा दोस्तों आपने ध्यान देना है, कभी भी छोटा मोटा फॉल्ट होता है तो वो हम ढूंढते हैं कि कोई कंपोनेंट ख़राब है या कोई दिक्कत आ रही है इसमें, या कोई कंपोनेंट जल गया है या कोई ब्लास्ट हो गया है या कोई शॉर्ट सर्किट हो गया, परंतु ऐसा कुछ नहीं होता। कई बार क्या होता है कि हमारा प्रिंट हम ज़ोर से यदि जैक वगैरह का इसके कनेक्शन करते हैं तो क्या होता है दोस्तों, कनेक्ट करने के बाद क्या होता है कि हमारा प्रिंट निकल जाता है। प्रिंट काफ़ी हल्का होता है, ज़्यादा दो जोर देने पर ये प्रिंट निकल जाता है। तो दोस्तों, तो हम दोस्तों इसे अब हमने कनेक्शन इसके कर दिए। तो सोल्डरिंग करने के बाद क्या है कि हमारा जैक टाइट हो गया है। तो इसके बाद हम इसको क्या करेंगे, सप्लाई देंगे और आपको दिखाते हैं कि ये चलता है या नहीं, हमारा Display On होता है कि नहीं, इसमें लाइट आती है कि नहीं। तो हम प्लग को इन कर देते हैं हम सॉकेट के अंदर। और दोस्तों हमेशा आपने सीरीज़ में ही इसको चेक करना है। तो दोस्तों हमारा ये Display On हो गया है, तो इसको ऑन करके देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा क्या है, 1300 वाट पे चल रहा है और e0 का दिखा रहा है। मीन्स जो सेंसर है वो सेंस नहीं कर पा रहा है, हीटिंग सेंसर, क्योंकि इसके ऊपर कोई पोर्ट नहीं रखा है, तो इसलिए ये चल रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने induction को रिपेयर कर सकते हैं बड़े अच्छे से। तो आपने यहाँ ध्यान रखना है तो जो ये कनेक्शन है इनको अच्छे से करें ताकि इधर उधर शॉर्ट सर्किट ना हो और कहीं और ये शॉर्ट ना हो। तो हम इसको चला करके आपको दिखा दिया है। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। और दोस्तों ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर करना।